सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to loveneesh sir ki class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 20 जो कि कक्षा आठवीं के विद्यार्थियों के लिए है। यह ली गई है विज्ञान विषय से और इसमें आज हम समझ रहे हैं पाठ प्रकाश को। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। आज हम प्रकाश परावर्तन के नियम और समतल दर्पण में बनने वाले प्रतिबिंब के लक्षणों के बारे में जानेंगे। तो आपको याद है ना कि पिछली वर्कशीट में हमने ये जाना था कि किस तरह से प्रकाश का परावर्तन होता है और दम, आ, समतल दर्पण में हमारा प्रतिबिंब बनता है। तो आज हम प्रकाश के परावर्तन के नियम सबसे पहले जानेंगे। प्रकाश परावर्तन के नियम। तो प्रकाश परावर्तन का पहला नियम है आपतन कोण सदैव परावर्तन कोण के बराबर होता है। तो आपको याद है ना आपतन कोण कौन सा होता है? पिछली बार हमने ये चीज समझी थी। ये तो आपतित किरण होती है, यानी जो प्रकाश वस्तु पर पड़ रहा होता है, और इसके और अभिलंब के बीच में बनने वाला जो कोण, ये इसके बिल्कुल बीच में अभिलंब होता है। इस आपतित किरण और अभिलंब के बीच बनने वाला कोण आपतन कोण कहलाता है। फिर जब ये प्रकाश वस्तु पर पड़ता है और वहां से परिवर्तित होकर हमारी आंखों की तरफ आता है तो ये होती है परिवर्तित किरण, और अभिलंब और परावर्तित कोण, परावर्तित किरण के बीच में जो कोण बनता है उसको हम परावर्तन कोण कहते हैं। तो आपतन कोण सदैव ही परावर्तन कोण के बराबर होता है। फिर इसका दूसरा नियम है, प्रकाश परिवर्तन का दूसरा नियम, कि आपतित किरण, आपतन बिंदु पर अभिलंब तथा परावर्तित किरण ये सभी एक ही तल में होते हैं। तो समतल दर्पण में प्रतिबिंब, आओ इसे एक गतिविधि द्वारा हम समझते हैं। इसके लिए हमें सामग्री चाहिए एक समतल दर्पण यानी सिंपल एक मिरर और एक टॉर्च। समतल दर्पण PQ के सामने O टॉर्च रखें। ये मैं इसलिए नाम दे रहा हूं क्योंकि यहाँ पर साथ में एक चित्र बना हुआ है जिसे आप देखिए, और इस चित्र की स्थिति के अनुसार ही हमें सब सामग्री को रखना है और इस गतिविधि को करना है। तो फिर दर्पण पर दो किरणें OA और OC आपतित हो रही हैं। अब दर्पण PQ की सतह पर बिंदु A और C पर अभिलंब खींचें, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। बिंदु A से परावर्तित किरण AB और बिंदु C से परावर्तित किरण CD भी खींचें। देखिए मैंने इसमें आपको बता रखा है कि आपतित किरण कौन सी होती है और परावर्तित किरण कौन सी होती है। ये तो होती है आपतित किरण और ये होती है परावर्तित किरण।
फिर इसके बाद अब इन रेखाओं के पीछे की ओर, अब इन रेखाओं को पीछे की ओर बढ़ाइए। क्या अब ये रेखाएँ आपस में मिलती हैं? यदि हाँ तो इस बिंदु को O से निरूपित कीजिए। क्या परिवर्तित किरणें ई पर स्थित किसी दर्शक के नेत्र को बिंदु O से आती प्रतीत होंगी? क्योंकि परिवर्तित किरणें वास्तव में O पर नहीं मिलती हैं, बल्कि मिलती हुई प्रतीत होती हैं। इसलिए हम कहते हैं कि बिंदु O का आभासी प्रतिबिंब O पर बनता है, यानी छोटे O पर। ध्यान से देखिएगा, ये सब इसमें चित्र में दिखाया गया है, आप इसको ध्यान से देखिए। तो फिर इसके बाद जो अगला टॉपिक है वो है समतल दर्पण द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब के लक्षण, यानी समतल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनते हैं उसके क्या-क्या लक्षण होते हैं। और आपको मैं बता दूं, ये हमारा उत्तर नंबर एक भी है, जो प्रश्न नंबर एक है उसका उत्तर यही है। तो इसका पहला लक्षण है कि प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतनी ही दूरी पर दिखाई देता है जितनी दूरी पर वस्तु दर्पण के सामने रखी हुई होती है। देखिए, जैसा कि आप ध्यान दीजिए कि अगर आप दर्पण से एक मीटर की दूरी पर खड़े हैं ना, तो दर्पण में जो प्रतिबिंब बनेगा वह भी दर्पण और प्रतिबिंब के बीच की दूरी एक मीटर ही होगी, यानी दर्पण के पीछे वो प्रतिबिंब एक मीटर की दूरी पर ही बनेगा। प्रतिबिंब सीधा और बिंब के आकार का बनता है, जैसा कि इस तस्वीर में भी आपने देखा है कि एक मोमबत्ती रखी हुई है तो उसका प्रतिबिंब भी बिल्कुल वैसा ही और उसी आकार का ही बनेगा और बिल्कुल सीधा। फिर इसके बाद है कि प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता क्योंकि ये आभासी बनता है, यानी अगर हम चाहें कि किसी पर्दे पर इसको हम प्रोजेक्ट करके दिखाएँ तो ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि ये आभासी होता है, यानी आभास देता है हमें कि वो है। फिर जो चौथा इसका लक्षण है वो है समतल दर्पण में वस्तु का दायां भाग प्रतिबिंब में बायां दिखाई देता है। इसको आप हमेशा याद रखिएगा, जिसे पार्श्व व्युत्क्रम व्युत्क्रमण कहते हैं। तो देखिए, जो समतल दर्पण में वस्तु का दायां भाग होगा ना, वो हमेशा प्रतिबिंब का बायां दिखाई देगा आपको। इसको हम पार्श्व व्युत्क्रमण कहते हैं। तो इसको इस बात से समझ सकते हैं कि जो एंबुलेंस शब्द होता है, देखिए एंबुलेंस पर हमेशा वो उल्टा लिखा हुआ था, इसलिए होता है कि इसके आगे जो गाड़ियां चल रही हैं वो अपने मिरर में अगर उनको दिखाई दे कि तो उनको वो ये सीधा नजर आएगा, क्योंकि उल्टा लिखा है तो वो उसका सीधा नजर आएगा और वो उसको रास्ता दे पाएंगे। तो ये थे प्रतिबिंब के लक्षण। चलिए अब हम चलते हैं अपने प्रश्नोत्तर की ओर। तो पहला प्रश्न है कि समतल दर्पण द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब के कोई चार लक्षण लिखिए। जो अभी-अभी हमने समझे हैं वही इसका उत्तर है।
तो ये है हमारा उत्तर नंबर एक कि प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतनी दूरी पर दिखाई देता है जितना दूरी पर वस्तु दर्पण के सामने रखी होती है। फिर प्रतिबिंब सीधा और बिंब के आकार का बनता है। प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता, अतः यह आभासी बनता है। और चौथा है कि समतल दर्पण में वस्तु का दायां भाग प्रतिबिंब में बायां दिखाई देता है, जिसे पार्श्व व्युत्क्रमण कहते हैं। तो ये था पहले प्रश्न का उत्तर। अब चलते हैं अपने दूसरे प्रश्न की ओर। तो दूसरा प्रश्न है कि पिंकी दर्पण में अपना प्रतिबिंब देख रही है। दर्पण और उसके प्रतिबिंब के बीच की दूरी चार मीटर है। यदि वह एक मीटर दर्पण की ओर चलती है तो प्रतिबिंब और पिंकी के बीच की दूरी क्या होगी? पिंकी और प्रतिबिंब के बीच की दूरी होगी तीन मीटर। कैसे? क्योंकि मैंने आपको समझाया है कि वस्तु और दर्पण के बीच की जितनी दूरी होगी उतनी ही दूरी प्रतिबिंब और दर्पण के बीच की होगी। तो अगर प्रतिबिंब और प्रतिबिंब और दर्पण के बीच की दूरी चार मीटर है तो इसका मतलब जो पिंकी और दर्पण की दूरी भी चार मीटर ही है। तो अगर पिंकी दर्पण की ओर एक मीटर चलेगी तो दूरी एक मीटर कम हो जाएगी, यानी तीन मीटर रह जाएगी। तो इसलिए प्रतिबिंब और पिंकी के बीच की दूरी तीन मीटर होगी। फिर इसके बाद है प्रश्न नंबर तीन, अंग्रेजी वर्णमाला के वो अक्षर लिखिए जिनके प्रतिबिंब बिल्कुल उन्हीं की तरह ही बनते हैं, यानी उनमें कोई चेंज नहीं होता। तो ऐसे अक्षर हैं A H I M O T U V W और एक्स। इनको आप अगर दर्पण में देखेंगे तो इनके प्रतिबिंब बिल्कुल वैसे ही बनेंगे जैसे ये नजर आते हैं, यानी इनमें कोई चेंज नहीं होगा। फिर इसके बाद है प्रश्न नंबर चार, प्रतिबिंब जिस पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता वह प्रतिबिंब कहलाता है। क्या कहलाता है वह? इसका उत्तर आएगा आभासी। आ भा सी, आभासी प्रतिबिंब कहलाता है, क्योंकि इसे हम पर्दे पर नहीं ले सकते हैं इसलिए। और फिर दूसरा है कि समतल दर्पण में वस्तु का कौन सा भाग? दायां भाग, यहाँ लिखना है दायां, दायां भाग प्रतिबिंब का बायां भाग दिखाई देता है, यानी हमें हमेशा दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है वो हमेशा उल्टा बनता है। तो इसका उत्तर होगा समतल दर्पण में वस्तु का दायां भाग प्रतिबिंब का बायां दिखाई देता है। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह वर्कशीट को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत और लगन के साथ पढ़ते रहिए। और अगर आपको कोरोना वायरस से बचना है ना, तो मास्क तो ज़रूर लगा के रखिए, क्योंकि जब तक दवाई नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं। धन्यवाद।